Hello everyone, I am Sameena and welcome back in Sameena's little world. आज हम लोग देखते हैं कि ये पुरानी सी खाट है, इसको कैसे बुन सकते हैं इस charpai को। ये देखिए, ये हमारे होम टाउन में, हमारी इन लॉज के घर में है ये। इसमें काफ़ी जंग आया हुआ है, तो इसको आज बुनते हैं। इसको बुनने से पहले इसे क्लीन करना होगा।
को जंग को क्लीन करना था तो ये रेगमाल होता है, इससे इसको रगड़ के क्लीन करेंगे। रेगमाल का पीस ऐसे कट करके इसको रगड़ा है तो ये पूरा जंग, इसका जो रस था वो पूरा निकल गया। इससे देखिए इस तरह से रगड़ना पड़ा है काफ़ी। और उसके बाद फिर इसको गीले कपड़े से हमने क्लीन कर दिया, इसके जो पाइप्स थे ये पूरे अच्छे से क्लीन करने के बाद फिर ये एक पेंट है, उससे हमने इसको पेंट किया है। कोई सा भी आप पेंट ले सकते हैं, एशियन पेंट जो भी पेंट हो उससे पेंट करें इस तरह से, तो उसके पाइप एकदम न्यू हो जाएंगे और जंग से भी बचेंगे। पहले कॉर्नर्स वगैरह जो भी हैं इसके अच्छे से कर लें इसको ऐसे लेटे लेटे ही। उसके बाद इसको खड़ा करके इसके जो नीचे की साइड है उसको भी अच्छे से पेंट करके इसको प्रॉपरली पेंट कर लेंगे तो ये अच्छी एकदम न्यू हो जाएगी। ये देखिए इसका पेंट होने के बाद ये कैसी लग रही है। अब इसको बुनना स्टार्ट करने से पहले पेपर पे आपको समझा देते हैं कि इसको कैसे बुनना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर जो इसका ये पाइप है इस पे हमने एक नॉट लगानी है जो इसके जिससे हम लोग बुनाई करेंगे। इस तरह से उसको नॉट लगा के इसके सामने वाला जो कॉर्नर है वहाँ तक इसको लेके जाना है और इसको अपर साइड से ऊपर से नीचे की तरफ डालेंगे जो स्ट्रिप रहेगी बुनने की, और नीचे से निकालते हुए दूसरी साइड से ऊपर निकालेंगे। देखिए ऐसे ऊपर से डालेंगे नीचे और नीचे से निकाल के और दूसरी साइड से ऊपर की तरफ निकाल लेंगे इसको, स्ट्रिप को। ये अगर आपको ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है तो अभी बुनेंगे जब आपको और समझ में आ जाएगा। इस तरह से नीचे से डाल के इस नीचे नीचे डालेंगे charpai के और उस साइड से ऊपर से निकाल के इधर ऊपर ले आएंगे। फिर ऊपर से इसको नीचे की साइड डालेंगे, इस पाइप के नीचे से निकाल के इस साइड में ऊपर की साइड में निकाल लेंगे इस तरह से। तो ये हमारा charpai बुनना का प्रोसीजर इस तरह से स्टार्ट होगा। ऐसे इसको खींच के फिर दूसरे कॉर्नर तक ले जाएंगे, फिर आप अपर साइड से डालेंगे नीचे, यूँ नीचे की तरफ डाल के, और एक को दबाना है इसमें स्ट्रिप को और एक को उठाना है। तो इसको हमने दबा दिया है और सामने वाली को उठाते हुए दूसरी साइड में इस तरह से निकाल लेंगे स्ट्रिप को। अब आपको हम जब charpai पे बुनना बताएंगे तो आपको थोड़ा इजी लगेगा बुनने में, समझ में आएगा कि इस तरह से स्ट्रिप्स को घुमाना है, एक कॉर्नर से सामने वाले कॉर्नर से सामने वाले कॉर्नर तक ही बुनना है। तो ये देखिए इस तरह से इसमें नॉट लगानी है पहले अच्छे से टाइटली, इसको नॉट लगा के फिक्स करेंगे। उसके बाद इसका वही खींच के लेके जाएंगे सामने वाले कॉर्नर पे, नीचे से डालना है देखिए ऐसे, और दूसरे साइड के कॉर्नर पे निकाल के इसको पकड़ के वापस नॉट वाली साइड में आ जाना है। ये नॉट वाली साइड में आ गए, फिर यहाँ से नीचे डालना है और दूसरी साइड में निकाल लेना है। देखिए उस साइड से निकाल के फिर खींच के ले जाना है सामने वाली साइड में और फिर नीचे से डालना है और यहाँ से एक को दबा देना है पास वाले को और दूसरे को उठा के इस साइड से निकाल लेना है।
इस तरह से इसको खींच के फिर नॉट वाली साइड में पहुंच जाएंगे। नॉट वाली साइड में आके एकदम ये दो स्ट्रिप को छोड़ना है एक साथ और उसके बाद जो नॉट वाली स्ट्रिप है उसको दबाना है और निकलना है। बस ये पहले के दो तीन जो आपके स्टेप सही आ जाएंगे ना तो पूरी ईजिली बुनते चले जाएंगे। दो तीन स्टेप्स में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होता है। अब ये देखिए इसको पहले वाले स्टेप को दबा देंगे और दूसरे को उठा लेंगे। बस एक को दबाना है और एक को उठाना है। नॉट वाली साइड में दो छोड़ने हैं। ये देखिए इस तरह से ऐसे आना है और इसको नीचे से निकालना है दो को छोड़ते हुए। अभी आपको और हम एक्सप्लेन कर देते हैं धीरे धीरे। ये देखिए जैसे ये हम लेके जा रहे हैं यहाँ से नॉट वाली साइड में पहुँचेंगे तो नॉट वाली साइड में बस ध्यान रखना है कि जो एक आप खींच के ला रहे हैं पट्टी वो और एक जो पहले की है वो दो छोड़ के आपको उसके नीचे से निकालना है और उसके बाद आपको दबाना है। स्टार्टिंग से बस यही एक स्टेप है जो आपको ध्यान रखना है। पूरी charpai बहुत ईजिली बन जाएगी, घर में किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बनवाने के लिए। मुश्किल से एक घंटा लगा था इसको बनाने में, बहुत आसानी से बन गई है ये। ये देखिए इस तरह से ये नॉट वाली साइड है, नॉट वाली साइड में हमें ये करा है। अब ये हम जा रहे हैं नॉट वाली साइड की सामने वाले साइड का जो कॉर्नर है ना वहाँ पे, वहाँ पहुँच के बस इस वाले में डायरेक्ट निकालना है, एक ही पट्टी में जो आप खींच के ला रहे हैं पट्टी उसी को बस लेना है और उसके बाद वाली दबा देना है। यहाँ पे दो नहीं छोड़नी, एक ही छोड़नी है। और बस ये दो स्टेप आपको अगर याद हो गए तो आराम से ये charpai आपकी बुन जाएगी। देखिए इस तरह से बस अप एंड डाउन निकालते चले जाना है। जो एक ऊंचा है उसको नीचे करना है, जो नीचा है उसको ऊपर करना है और ये फटाफट आपकी charpai बनती चली जाएगी। तो बस अब हम आपको इसको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रहे हैं क्योंकि पूरा charpai का प्रोसीजर बस यही दो स्टेप पे है और इसी तरह से दोनों चारों तरफ से घूमते घूमते ये charpai बुनती चली जाएगी। इतना बुनने के बाद जब यहाँ पे स्पेस कम रहे तो ये जो पट्टियाँ हैं इनको हाथ से साइड में खसकाना पड़ेगा आपको दोनों साइड से, ताकि आपका स्पेस बनता रहे पट्टी लाने के लिए। इतना ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए रोल ख़त्म हो गया था तो दूसरे रोल को स्टिच कर लिया है हमने सुई से, ताकि वो रोल फिर बढ़ गया है।
लास्ट के स्टेप में जगह कम बच रही है तो फिर रोल भी छोटा रह गया था तो उसे पूरा खोल के इस तरह से एक एक पट्टी को खींचते हुए निकाल लेंगे, क्योंकि रोल निकलने की जगह नहीं बच रही है वहाँ पे। तो इस तरह से खींचते हुए पट्टी को निकाल रहे हैं लास्ट की एक जो रह जाएगी स्ट्रिप निकालने की वहाँ तक। यहाँ तक पहुँचने के बाद तब आपको एक सेकंड पर्सन की ज़रूरत होगी, वो हमारी मदर इन लॉ हैं। तो उनकी हेल्प से हमने फिर इसको टाइट किया है। जो हमारी फर्स्ट स्टेप थी ना उसको पहले खींचना है और उसी को खींचते हुए नीचे से देखना है कि सेकंड स्टेप कहाँ जा रही है, सेकंड को, थर्ड को, ऐसी सारी स्टेप्स को दोनों साइड से खींच खींच के आपको टाइट करना है एंड में, ताकि खूब टाइट हो जाए charpai. फिर लास्ट में आपको इसमें नॉट लगा देनी है कॉर्नर में। ये देखिए इस तरह से नॉट लगा के नीचे की साइड में इसको नॉट को टाइट कर देंगे और ये हमारी charpai खाट बन के रेडी हो गई है। और ये हमारी बच्चियाँ और ये हमारी ब्रदर इन लॉ की बेटी है, तीनों एंजॉय कर रही हैं charpai पे बैठना, मस्ती कर रही हैं, खुश हैं, क्योंकि आजकल सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में धूप में बैठना अच्छा लगता है। ये फ्लैट्स में तो ये मज़े नहीं मिलते, मगर हाँ अपने होम टाउन पे ये मज़े मिलते हैं। तो इन सर्दियों में अगर आपके भी घर में कोई पुरानी charpai है तो आप उसे घर में ही बुन सकते हैं बहुत आसानी से। बुनिए घर में और छत पे बिछाइए और सर्दियों के मज़े लीजिए, क्योंकि सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हों तो सर्दियों में छत पे बैठने के लिए charpai की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, और उसके पास जो बेल बटन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक कर दीजिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करिए। फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, एंजॉय करिए सर्दियों को। Have a nice day.